असलाम लेकुम् फ्रेंट्स क्या हाल है आप लोगों के आप सब ठीक होंगे और हम भी अलहम दिल्लाब बिल्कुल ठीक है दो तीन दिन से एक्षली में वीडियो अपलोड नहीं कर पाई मेरे पास वीडियो शूट की वी है लेकिन उसको एडिट करने का टाइम नहीं मिला और अभी नाज प्राइड़ है यहां पर ओफ है हमें जाना था बाहर लेकिन मगरिब के बाद निकलेंगे तो अभी मैं अपना पर्स चेंज कर रही थी जो कि मैंने आपको बताया था कि मैंने अपने लिए पर्स लिया है वो भी मैं आपको बताऊंगी और अकसर मेरी वीडियो और कुछ भी रिमूफ भी नहीं किया इसमें से यह एज रखा हुआ था और मैं लेकर आई हूं और बहुत दिनों से क्लीन भी नहीं किया तो पता नहीं क्या क्या चीज होंगी तो चले मैं आपको बताती हूं यह देखे यह बैक साइड में एक्शली जो इसमें होता है ना अपना फोल रख लेती हूं जब हम बाहर निकलते हैं तो और घर की कीज वगणा रख लेती हूं तो अभी तो यह कबर में रखा हूँता था ना तो इसमें कुछ नहीं है इसमें है यह चीज़े जो चेंज बगरा होता है तो वो कभी कबार मैं पीछे डाल देती हूं वो हाट डाल के निकालने के लिए इसी होता है इसमें है यह तूत्पी जो के एकसर हमें जरूरत पड़ जाती है कभी ना कभी यह मर्यम की एक क्लिप है जो के मुझे नहीं पता कब रखा होगा मैंने और यह जिप है यह मुझे लगता है मर्यम की जैकेट के एक बार निकल गई वी थी ना यह वही है यह चोटी सी क्लिप मर्यम की है और यह है इतने सारे कोईंस अच्छा कोईंस और यहां की करन्सी और जो नोट होती है ना तो वह सारी वीडियो है एक सेपरेट मैं आपके साथ म और कुछ नहीं है क्योंकि मैं इसमें आक्सर फोन डखती हूं तो वह ना निकालने के लिए बहुत एजी हो जाता है और जो घर की की होती है वह यहां पर रख लेता है अच्छा यह पर्स ना मैंने लिया आता तकरीबन दो साल पहले वैसे मेरे पास दो तीन और पर्स है ले हिटे पुछ ओपन करते हैं खजाने को जिसमे कितना खजाना है देखते हैं को सबसे नहीं कि उपर्स होती इसके भी हालत बहुत कराब हो ग surname करहे है और ये मैं युजक तकरीब unveiled 7 स्वाल पहले मैनने लिया थाstring जब मैं पुए तहारी थी उसके पहले मैंने लिया था और तब से मैं इसही को इस्तामाल कर रही हूँ इसके साथ में में पुड़े एक छोटा सा परस मिला था लेकिन मेरे पास यही था ना सो बस मैं इसही को रखा होगा अक तक और इसमें देखते हैं क्या चीज़े हैं नॉर्मली इसमें तो वैसे पैसे ही होते हैं लेकिन फिल भी मैं आपको दताया देती हूं यह देखें इसमें है यह हमारे सिवील आईडी और यह जो हम आनकोस्ट जो सुपर मार्केट है ना यह उसका काड है हम लोग कुछ भी शॉपिंग करते हैं और यह काड देते हैं तो इसमें हमारे पॉइंट्स बनते हैं और बाद में हमें यह पॉइंट्स के बदले कोई भी चीज मिलती है या फिर उतने पैसे जो होते हैं उन लोग इतना डिड़क कर देते हैं और यह है क्वेट मैजिक का यह एक बिल है पता नहीं क्या चीज का है यह कभी तो हम गया होंगे यह क्या चीज का बिल है हां यह अभी है ना दो दिन पहले हम लोग सिटी कहें वेते हैं तो वहां से बच्चों के शूज दिये थे तो यह उस चीज का बिल है बस यह रह गया है परस में और भी है यहां फिर पॉइंस हैं यह क्या चीज है ओहु हुआ है कि मुझे टाइ बांग नहीं आती तो यह मेरी शादी से थेले का है यह पॉलेज के टाइम पर मैंने पेपर में देखा था वो टाइ कैसे बांद आ है न तो यह उसका पूरा दिया हुआ था मैंने उसे जब से कट करके रखा ह है तो यह अभी तक मेरे पर्स में और यह देखें इसको डेट भी लिखी भी है यह है टूएंटी टू अक्टूबर 2005 का यह पेपर था तो उसमें से मैंने इसको कट करके रखा हुआ था यह अखबाल की कटिंग है मिरर बजिये देखें टूएंटी टू अक्टूबर 2005 तो मैं फिर न थski जब से मैंने अपने पॉरस में रखा था तो पर्स चेंज किया है लेकिन मुझे लगता हिए यह ने मैं वापस से चेंज करके दूसरे पर पर्स में डाल दिया तो तो यह रखते हैं देखते हैं और यह कब तक काम आता है यह एक कार्ड है ग्रैंड हाइपर का सेम एक सूपर मार्केट है वहां पर भी पॉइंट्स मिलता है ना इसमें शॉपिंग करने पर यह है मेरे पास है और यह क्या चीज है हाँ यह हमदान की स्कूल का पीस भरावाता ना तो मुझे नहीं पता है यह 2019 का है हाँ यह 19 में कभी म इसके अलावा यह देखें यह नोट है यहां की और यह है मेरा इंशरेंस कार्ड पहले हाँ पर मिलता था लेकिन अब नहीं मिलता ना अब नहीं मिलता यह बार मुझे मॉल में ना एक लेडी मिली थी उनका कोई पारलर है तो उन्होंने अपना कार्ड दिया था तो यह भी जब से मेरे पास में रखा हुआ है और यह कोईंस है यह नैस्टो का कार्ड है जो कि हमारे पास में सुपर मार्केट है हम लोग अकसर वहीं पर जाते हैं तो और इस कार्ड में ना यह वाली सुपर मार्केट से मैंने बहुत सारे इनाम लिया है यह लोग कोई चीज पॉइं पॉइंट होते हैं उतने पॉइंट पे यह चीजे मिलेंगी उस तरह की होती है यहां से मैंने बहुत कुछ लिया और क्या चीज है यह देखें यह इंडिया का अधार कार्ड है जो कि कभी रहे गया होगा बाकी के सारे डॉकुमेंट्स तो इंडिया में लेकिन यह रहे गया और इसके अलावा है यहां पर जब मैंने मोबाइल चेंज किया था तो उसका कार्ड में यह लगा था इसको क्या बोलते पता निक रहे गहा था यह दिल्ग थी जो कि मैं कभी पहांगती थी और मुझे नहीं पता यह कैसे रह गई थी वह है और इसके अलावा है यह एक की आप तो फेर नहीं मिलती है नोट यह जब मैं पॉलेज में थी ना जब मैंने पॉस्ट यह में एडमिशन लिया था तो वहां पर मेरी एक फ्रेंड करनाटक से आई थी उसने मुझे दिया था कह रही थी कि इसको रखेंगे ना परस में तो परस में बहुत पैसे आते हैं तो म मैंने रखा है 2004 से यह मेरे पर्स में मतलब उसके बास में बहुत सारे पर्स चेंज किया लेकिन यह नोट मैं रख लेती हूं बस ऐसा है तो बस यह पर्स तो बिल्कुल खाली हो गया है और आप इसमें रखने जैसा भी नहीं है अब मैं इसे दूसरे पर्स में रखूंगी इसको रख देते हैं साइड में और यह बताती हु में इसके अलावा क्या की चैज़े मेरे पर्स मैं इसके अई हाउस रैंट का शाए पै किया होगा पारंक कुछ क。 अट हूह निकल लेते हैं एक साथ। यह देखें कितनी सारी चीज़ ए एक पैन पैंसिल अच्छा यह वह पेपर सेना जो यहां से पैसे इंडिया में ट्रांसफर करते है यह वह बाहर जाते तो यह पेपर मेरे पास में रहे गया यह बहुत पुराने हैं उर्म काफी पुराने हैं मैं यह थोड़े से टीशू से बहुत जरूरी होते हैं पर्स प्रस में यह मार्च के मंत्का यह हम लोग कुछ लेए यह मर्यम के दो मास्क काफी दिनों से शायद मेरे बैग में पढ़े वह हैं क्योंकि आप तो मास्त नहीं लगा कर जाती पहले जाती थी यह थोड़ा सा कोटन है और यह मैंने क्यों रखा हुआ है यह आपको आगे बताती हूं मैं यह अक्सर मेरे बैग में मिलेंगे आपको यह है लीस्ट वच्या में बाहर गया हूंगे तो बनाया होगा हमने वह भी मैं वैग में अब्यम्म कितना बदा हुआ है यह एक साइट वाला बचार यह देखें इसमें है यह मोस्त खाली हो चुका है पॉस्त आप को बटार इस में व्होड में है यहां पर मुझे यह चीज दिखाई दी यह है अबाया क्लीनर वाइप से तो अक्सर जो लोग ब्लैक अबाया पहनता है उनको पता होगा के बैटते उपते कहीं भी ना उस पर डर्स्क लग जाती है क्लार फुल में तो शायद इतना नहीं पता चलता है लेकिन ब्लैक में ज्यादा चलता है तो यह मुझे दिखा तो मैंने यह ले लिया था तो यह पांच चाटा से पहले ही मैंने अपने बैग में रखा यह अबाया वाइप से उसके इलावा है यह वैट टिशू बच्चों के पोटोस है यह हमेशा नहीं होता है लेकिन मैं लेकर गई वी थी एक सैनिटाइजर जो के मस्ट है आज कल हर एक के पर्स में नजर आएगा आपको देखें यह मैंने कॉटन रखा हुआ था ना बैग में वो इसके लिए यह क्या चीज़े पता है यह है लुक्माने हयात तेल अच्छा जो लोग बॉंबे में रहते है ना उन लोगों को पता होगा कि जिनके गर में छोटे बच्चे हो उनके घर में लुक्माने है यात जो तेल है ना वो मतलब रहना लाजमी है और यह ऑईल को ना मैं यह से छोटे से इस प्रे बोटल में डाल के अपने बैग में और यह क्यों जिडिए अख्ञाए candle यह विह हम्दान की स्कूल की ज्यौत को भी बे किया होगा बहुत भाह चुराना है यह इ अग टॉइ भी मिला है मर्यम में ले लिया होगा बाहर जाने के बाद मुझे दे दियोगी तो फिर यह में रहेग United और इसके अलावा देखे एक डाइपर है यह डाइपर तकरीबन एक देड़ साल पहले मैंने रखा होगा कई हम जा रहते तो एक डाइपर मैंने बैग में रख लिया था वैसे जब बच्छे साथ में होते हैं तो उनके जो कपड़े होगरा होते हैं वह मैं अलग से एक एक बाइपर लेने के लिए गहते हैं तो मैंने लेकर बैग में रखा तो एक मेरे बैग में रह लिया था यह हो गया जी खाली अब कोई चीज नहीं अची है तो यह चोटे से बैग में ना मेरे इतनी सारी चीज़े थी और इतने कछे रह बीते देखे अच्छा आप लोगो और अभी मेरी फ्रेंड साने वाली है क्योंके तीन-चार दिन काले मैंने जो अब आया लिया है तो उन लोगों ने वो देखा और उनको भी वो बहुत पसंदा है तो वो लोग अभी आएंगे और हम लोग जाएंगे अब आया लेने ठीक है तो इंशालला फिर नेक्स वीड